Hello friends, welcome to my YouTube channel Shrikant technical coaching centre में आपका स्वागत है। आपको यूट्यूब चैनल जो सर्च करना है, सारे क्या लेटर कैपिटल में रखना है आपको, S dot K dot T dot C dot C में आपका स्वागत है। मैं आपको, मैंने आपको भी वीडियो अपलोड किया होगा और मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप लोग table of trigonometry angle, angle की टेबल आप लोग कैसे याद करेंगे, शॉर्ट ट्रिक में आपको मैं बताऊंगा, तो आप लोग देखिएगा अच्छे से। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं, आप लोग पहले से ऐसे टेबल आप लोग बना लीजिएगा, ऐसे करके देखिए आप लोग को टेबल ऐसे बनाना है, ठीक है। इसके साथ साथ बाद में मैं आपको बता रहा हूं कि इसमें लिखना क्या है, तो आप लोग देखिएगा, देखिएगा ऐसे मैं बताने जा रहा हूं, आप लोग भी गौर से देखिएगा। पहले कुछ नहीं करना है, आपको थीटा लिख लेना है, जीरो लिख लेना है, तीस और पाई बाई सिक्स लिख लेना है, और इसी के साथ साथ में क्या पैंतालीस और पाई बाई फोर, साठ को हम पाई बाई थ्री लिख सकते हैं, नब्बे को पाई बाई टू लिख सकते हैं। तो आपको पहले कुछ नहीं करना, जीरो लिखना है, जीरो एक से कितनी तक गिनती लिख लेना है, जीरो एक दो तीन चार कर लिए, ठीक है। फिर सब में आपको चार से भाग करना है, चार सबको भाग देंगे, दो बटे चार, तीन बटे चार, चार बटे चार। फिर इसका सबसे हमको क्या निकालना है, वर्गमूल ले लेना है, ठीक है। सबका ले लिए हमने ऐसे करके, ठीक है, कर लिया। इसके बाद देखिए जीरो में अपन जो हमारी जो वैल्यू है कोई डिजिट, इसका मान हमारा क्या आएगा, जीरो आएगा। और देखिए एक से हमारा रूट से एक बार आ जाएगा, चार से दो आ जाएगा, और देखिए हमारा दो दूना चार कट जाएगा, तो क्या बचेंगे, एक बटे रूट टू बचेगा। और रूट जे दो से हमारा बाहर आ जाएगा, तो जे बचेंगे रूट थ्री अपान टू, जे से जे कट जाएगा, तो अंडर रूट एक से एक बार। जो जे हमारा जो मान आया है, जे किस पे रखना है, पहले एंगल पे साइन थीटा पे रखना है। साइन जीरो का मान जीरो, साइन तीस का मान एक बटे दो, और साइन पैंतालीस का मान वन बाई रूट टू, और साइन साठ का मान रूट थ्री बाई टू, और साइन नब्बे का मान एक होता है। ऐसे ही आपको जब एक वैल्यू निकाल लिए हैं तो दूसरी निकालने पे आपको क्या करना है कि जो एक का मान है नब्बे का, वो जीरो पे रख देना है, वो कॉस जीरो का मान हो जाएगा। और जो साठ का मान है साइन साठ का, वो आपको साइन कॉस तीस पे रख देना है, वो कॉस तीस का मान हो जाएगा। और पैंतालीस का जो मान है वो हमारा सेम रहता है। और अब जब जो साइन तीस का मान था वो कॉस साठ का मान हो जाएगा वन बाई टू, और जो साइन नब्बे का मान था, साइन जीरो का मान था, वो कॉस नब्बे पे हो जाएगा। दो मान देखो आपको ऐसे मिल गए। साइन कॉस के मिलने के बाद आप लोग को क्या करना है, कुछ नहीं करना है। इसके बाद टेन का मान निकालना है ना, तो मैं बता रहा हूँ आपको टेन का मान निकालना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप लोग टेन का भी मान निकाल सकते हैं। कैसे, हमने बताया था टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा। तो हमने देखो साइन तीस का मान, कॉस तीस का भी मान निकाले हैं, साइन जीरो सबका मान निकाले हैं, देखो निकले हुए हैं ना। तो अब यहाँ पे हम देखो जब निकले हुए हैं सारे मान, तो मैं आपको बताना जा बताना चाहता हूँ यहीं से आप लोग निकाल सकते हैं। क्या यहीं पे मान रखे हुए हैं ना, आप लोग देख लीजिए क्या निकालना है कि टेन जीरो का मान निकालना है हमको, तो टेन जीरो बराबर क्या होगा, साइन जीरो बटे कॉस जीरो, तो टेन जीरो का मान आ जाएगा जीरो बटे एक। अब देखो किसी भी संख्या का मान जीरो बटे कोई संख्या लिखी होती है उसका मान जीरो होता है, और किसी भी संख्या बटे जीरो लिखा होता है उसका मान इन्फिनाइट होता है, ठीक है। ये दो पॉइंट आपको याद रखना है। तो ऐसे ही tan zero sine zero upon cos zero का मान क्या जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। और इसी के साथ साथ आप जब टेन तीस का मान निकालेंगे तो यहाँ पर टेन तीस बराबर साइन तीस बटे कॉस तीस, तो यहाँ रखेंगे साइन तीस का वन बाई टू, कॉस तीस का मान रूट थ्री बाई टू, तो दो से दो कट जाएंगे, क्या बचेगा वन बाई रूट थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा वन बाई रूट थ्री। अब देखिए यहाँ पे पैंतालीस का, पैंतालीस का मतलब हो जाएगा हमारा टेन पे मान रखना है, सॉरी टेन पे मान रखना है, तो हमारा क्या आ जाएगा वन अपान रूट टू बटे वन अपान रूट टू, ये सारे कट जाए तो क्या बचेगा एक। टेन पैंतालीस का मान वैसे भी आपको याद होगा एक होता है। ऐसे ही इसको अब निकालेंगे हम, जब ऐसे ही निकालेंगे तो टेन पैंतालीस की जगह पे अब रखेंगे हम क्या, आप टेन साठ का मान जब निकालेंगे तो टेन साठ का मान हमारा है रूट थ्री बाई टू बटे वन बाई टू, दो से दो कट गया, क्या बचेगा रूट थ्री, तो यहाँ रख देंगे हम रूट थ्री। अब देखिए टेन नब्बे का जब निकालेंगे तो किसी भी संख्या बटे जीरो तो हमने बताया था क्या मान आएगा उसका, इन्फिनाइट मान आएगा। अब देखिए टेन का मान आ गया है तो वही हम किस में रखेंगे, कॉट पे रखेंगे, और कॉट का मतलब क्या हो जाएगा, अब देखिए टेन जीरो का मान जो है कॉट जीरो पे वो इन्फिनाइट हो जाएगा, और कॉट अब देखो इससे जस्ट इधर उल्टा हम मान रख देंगे, टेन पर कॉट पैंतालीस का मान एक होता है, और जो टेन तीस का था वो कॉट साठ का मान हो जाएगा, और जो टेन जीरो का था वो कॉट नब्बे का मान हो जाएगा, ठीक है। ये आपकी चार, अब दो टेबल बची है फिल करने के लिए, तो दो भी आपको बता रहे हैं। दो बताने के लिए आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आप लोगों को दो वो भी बता देते हैं, आप लोग गौर से देखिएगा। आपको एक फार्मूला भी मैंने बताया है, या हाई स्कूल में आप लोग पढ़े होंगे, फार्मूला क्या पढ़े होंगे कि हमारा होता है साइन थीटा बराबर वन अपान कॉसेक थीटा, और कॉसेक थीटा बराबर होता है वन अपान साइन थीटा। तो मतलब क्या है, कॉसेक जीरो का मान हो जाएगा one upon zero, one upon zero का मतलब हो जाएगा इसका इन्फिनाइट, तो इस पे इन्फिनाइट आ जाएगा। जब कॉसेक का मान इन्फिनाइट आ गया तो अब कॉसेक तीस का मान निकालेंगे तो साइन तीस का क्या था वन बाई टू, तो one upon one by two बट्टे बट्टा वैल्यू ऊपर चली जाएगी, तो यहाँ माना जाएगा दो।
ठीक है। अब इसी के साथ साथ वन अपान बटे वन अपान रूट टू, तो मतलब बटे बटा ऊपर, तो यहाँ पे आ जाएगा रूट टू आ जाएगा, ठीक है, कॉसेक पैंतालीस का। अब कॉसेक साठ का तो मतलब साइन साठ का मान क्या था, one upon root three by two, क्योंकि हमारे पास क्या होता है कॉसेक थीटा बराबर वन अपान साइन थीटा, तो साइन साठ का मान हमको यहाँ साठ रख लेंगे, तो ये बटे बटा आ जाएगा दो बटे रूट थ्री, तो हमें आंसर मिल जाएगा इसका दो बटे रूट थ्री। अब दो बटे रूट थ्री मिल गया तो अब क्या कॉसेक नब्बे का मान चाहिए, तो कॉसेक जब नब्बे का मान निकालेंगे तो वन अपान क्या आ जाएगा वन, तो एक आ जाएगा आंसर हमारा एक। अब देखिए जब हमारा कॉसेक का आ गया तो हमको याद बेसिकली तीन ही टेबल करना है, साइन को याद कर लेंगे तो कॉस पता चल जाएगा, टेन का याद कर लेंगे तो कॉट का मान पता चल जाएगा, और कॉसेक का याद कर लेंगे तो हमारा सेक का मान पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब हम आप लोग को क्या बताएंगे, तो आप लोग देखिएगा क्या हमने बताया था कॉसेक जीरो का मान जो, जो कॉसेक नब्बे का मान है वो सेक जीरो का मान हो जाएगा, और जो कॉसेक साठ का मान है वो किसका हो जाएगा हमारा सेक तीस का मान हो जाएगा, ठीक है। और जो हमारा पैंतालीस का वो सेम ही रहता है, sine cosec sorry cosec sec का सेम, टेन कॉट का सेम और साइन कॉस का पैंतालीस के मान सेम रहते हैं। इसी के बाद जो कॉसेक तीस का मान होता वो सेक साठ का मान हो जाएगा, और जो कॉसेक जीरो का मान था वो हमारा सेक नब्बे का मान हो जाएगा। तो ये आपकी तैयार हो गई टेबल, आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा अच्छे से। आपको मैं टेबल फिर से दिखा दे रहा हूँ, पूरी टेबल आपको दिख नहीं पा रही होगी, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोग इतने से ही स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि काफ़ी बड़ा बड़ा लिख दिया है मैंने, तो कोई बात नहीं, आप लोग देख सकते हैं, ऐसे ही ले सकते हैं। आपको मान दिख रहे होंगे, जब दिख गए हैं तो इसी के साथ साथ आपको मैं ऊपर पूरा दिखा देता हूँ क्या table of trigonometry angle, angle हम फाइंड कैसे करेंगे ये भी मैंने दिखा दिए। तो आप लोग को टेबल कैसी लगी, अच्छी लगी होगी, आप लोग अच्छे से देखिएगा समझिएगा, ट्रिक भी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो तब तक के लिए आप लोग क्या कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, S dot K dot T dot C को भी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइए। तब तक के लिए आपको नए लॉजिक वाला वीडियो पे या ट्रिक वीडियो बेसिस पे आपको फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।